प्रश्न दिया है कि फेराइट निम्नलिखित से संबंधित है। तो सबसे पहले यानी कि जो सब्सटेंस होता है, पदार्थ जो होता है वो तीन प्रकार का होता है, आप लोगों को भी अच्छा से मालूम होगा। तो तीन पदा, तीन प्रकार का होता है। तो सबसे पहला की अगर बात किया जाए, ठीक है, उसके बाद दूसरा की अगर बात किया जाए, उसके बाद यानी कि तीसरा की अगर बात किया जाए, तो सबसे पहला जो होता है दोस्तों वो फेर फेरामैग्नेटिक यानी कि जिसको फेरी चुंबकीय सामग्री कहते हैं, ठीक है, यानी कि फेरी मैग्नेटिक, ठीक है, फेरी मैग्नेटिक सब्सटेंस या मटेरियल हो गया। दूसरा जो आएगा दोस्तों, ठीक है, वो आ जाएगा दोस्तों अनुचुंबकीय पदार्थ, ठीक है, क्या हो जाएगा, अनुचुंबकीय पदार्थ आ जाएगा, ठीक है, अनुचुंबकीय पदार्थ आ जाएगा जिसको यानी कि डायमैग्नेटिक सब्सटेंस कहते हैं। और एक जो आ जाएगा दोस्तों वो लोह चुंबकीय पदार्थ आ जाएगा, ठीक है। अब रही बात कि इसमें जो सबसे पहले यानी कि देखने वाले बात है कि फेराइट जो है वो किससे संबंधित है, क्या भाई, तो फेराइट। अब रही बात कि फेराइट की अगर बात किया जाए दोस्तों तो फेरी चुंबकीय पदार्थ से संबंधित है, किससे, तो फेरो चुंबकीय यानी कि फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस से संबंधित है। और ऑप्शन जो दिया हुआ है दोस्तों ऑप्शन डी में दिया है फेरो चुंबकीय सामग्री, तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। अब रही बात की डायमैग्नेटिक सब्सटेंस की अगर बात किया जाए दोस्तों तो डायमैग्नेटिक सब्सटेंस की बात किया जाए तो लकड़ी हो जाएगा, ठीक है, लकड़ी हो जाएगा और कागज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस की बात किया जाए तो पैरा का मतलब ये हुआ दोस्तों कि इसमें जो है कुछ गुण यानी कि रहता है, कौन सा गुण रहता है, तो फेरी यानी कि जो लोह चुंबकीय पदार्थ जो होता है या फेरी चुंबकीय जो पदार्थ होता है उसका कुछ गुण रहता है। कहने का मतलब सीधा सीधा हुआ कि जैसे एल्युमिनियम, ठीक है, जैसे अगर एल्युमिनियम को ले लिया जाए तो एल्युमिनियम जो होगा दोस्तों वो पाराचुंबकीय पदार्थ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, विद्युत चुंबक की कुंडली से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा जब उत्क्रमित होती है तब, यानी कि विद्युत चुंबक से जो विद्युत धारा उत्क्रमित होती है, ठीक है, ए में कह रहा है विद्युत क्षेत्र प्रसारित होता है तो विद्युत क्षेत्र प्रसारित इससे नहीं होता है। बी में कह रहा है विद्युत क्षेत्र की दिशा अपरिवर्तित रहती है, अपरिवर्तित नहीं रहता है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा जो होता है दोस्तों क्या होता है वो उत्क्रमित हो जाती है, जो कि ऑप्शन सी में है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। चलिए आज का अगला प्रश्न दिया, एक चुंबक के भीतर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होती है, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ से जो प्रश्न बनता है दो प्रकार का प्रश्न बनता है, ठीक है, दोनों के जिक्र करेंगे जो एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। इस साइड यानी कि नॉर्थ पोल और इस साइड यानी कि साउथ पोल। अब रही बात कि इसमें क्या कह रहा है, यानी कि भीतर कह रहा है, एक बाहर वाला प्रश्न आएगा, है ना, एक बाहर वाला प्रश्न आता है एग्जाम में, एक भीतर वाला प्रश्न आता है। अगर बाहर में पूछे कि यानी कि जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बाहर से किस प्रकार से यानी कि गमन करती है यानी कि चलती है, तो ये नॉर्थ से साउथ, कहने का मतलब हुआ कि उत्तर से दक्षिण जाता है। बाहर में क्या जाता है भाई, उत्तर से क्या जाता है तो दक्षिण जाता है।
उसके बाद की अगर बात किया जाए, यहाँ पे अंदर की बात कर रहा है, यानी कि भीतर की बात कर रहा है, और भीतर में जो जाता है बस इसका अपोजिट जाता है। कहने का मतलब हुआ कि साउथ से यानी कि नॉर्थ, ठीक है, साउथ से नॉर्थ का मतलब क्या है, यानी कि दक्षिण से उत्तर, ठीक है। क्या हुआ, दक्षिण से क्या होता है भाई, तो उत्तर जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। और ऑप्शन जो दिया है ऑप्शन ए ही में दिया हुआ है दक्षिण से उत्तर, तो राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। जबकि अगर बाहर से पूछता तो यहाँ पे जो राइट आंसर होता वो ऑप्शन इसका बी सही हो जाता। दो प्रश्न बनता है एग्जाम के लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये भी प्रश्न बन सकता है कि यानी कि चुंबक का जो सामर्थ्य होता है सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, तो चुंबक का जो सामर्थ्य होता है दोस्तों यानी कि जो पुल है सबसे, यानी कि जो उसका शक्ति जो होता है सबसे ज़्यादा वो पुल पे होता है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया है चुंबकीय परिपथ में पारगम्यता विद्युत परिपथ है के किस गुण के जैसी है, ठीक है, यानी कि परमियंस जो होता है किसके इक्वल होता है, क्या है भाई, तो परमियंस है, ठीक है, परमियंस है। तो परमियंस की अगर बात किया जाए और इक्वल का, तो परमियंस जो इक्वल होता है वो कंडक्टेंस का इक्वल होता है, किसका, कंडक्टेंस का इक्वल होता है, ठीक है, किसका इक्वल होता है, तो कंडक्टेंस का इक्वल होता है। ऑप्शन किसमें दिया है, ऑप्शन जो दिया है दोस्तों ऑप्शन सी में है। राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया है कि शक्ति गुणांक मीटर में स्थिर कुंडली और चल कुंडली कैसी जुड़ी होती है। किसमें कहा रहा है दोस्तों, शक्ति गुणांक मीटर में। तो शक्ति गुणांक मीटर में जो ये कुंडली जुड़ी होती है वो यानी कि स्थिर कॉइल सप्लाई के सीरीज में जुड़ी होती है, ठीक है, यानी कि स्थिर जो कॉइल होता है, ठीक है, स्थिर जो कॉइल होता है, ठीक है, सप्लाई की सीरीज में जुड़ा होता है, ठीक है, सप्लाई के यानी कि सीरीज जो होता है उसमें यानी कि क्या होता है, तो कनेक्ट होता है। ऑप्शन किसमें दिया है कि चल कॉइल सप्लाई के सॉरी स्थिर कॉइल सप्लाई के सीरीज में जुड़ी होती है, तो ऑप्शन बी में है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया है फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम प्रयुक्त करते समय निम्न में से कौन सही संकेत इंगित करता है। देखिए यहाँ से जो प्रश्न बनता है दो प्रकार का, एक लेफ्ट हैंड रूल से, लेफ्ट हैंड रूल शॉर्ट में लिख दिए हैं, एक राइट हैंड रूल से बनता है, राइट हैंड रूल से बनता है। तो इसमें बात कर रहा है यानी कि लेफ्ट हैंड रूल, तो यानी कि तीन अंगुली के बारे में यानी कि बात कर रहा है, ठीक है। इसको अंगूठा समझ लीजिए, इसको तर्जनी समझ लीजिए और इसको मध्यमा समझ लीजिए। तो अंगूठा जो बताएगा दोस्तों यानी कि गति बताने वाला है, ठीक है, लेफ्ट हैंड रूल में। उसके बाद जो नंबर आता है तर्जनी का, तो तर्जनी जो बताएगा मैग्नेटिक फील्ड यानी कि चुंबकीय क्षेत्र बताएगा। क्या बताएगा, तो चुंबकीय जो क्षेत्र है, ठीक है, वो इंगित करता है।
और मध्यमा जो दोस्तों इंगित करता है वो धारा की दिशा इंगित करता है, ठीक है, धारा की जो दिशा होता है वो इंगित करता है। तो किसमें भैया, तो फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम में। अगर फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम में अगर पूछता तो बस यहाँ पे चेंज होता, ठीक है। इसमें भी तीन उंगली जो है यानी कि अंगूठा राइट हैंड रूल में भी गति बताएगा, ठीक है। उसके बाद जो है तर्जनी जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा उसमें भी बताएगा, लेकिन यहाँ पे जो बताएगा दोस्तों वो ईएमएफ की दिशा बताता है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। फ्लक्स की दिशा बताएगा, ये हमेशा ध्यान में रखिएगा, बस एक ही चेंज होता है। तो इससे प्रश्न जो है बहुत प्रकार का प्रश्न बनता है, अगर ये ध्यान में रहता है तो आप लोगों को दिक्कत एग्जाम में नहीं होने वाला है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि हिस्टेसिस चुंबकीय परिपथ में ए, में ऐसी परिघटना है जिसके द्वारा, हिस्टेसिस क्या है भाई, तो हिस्टेसिस जो है दोस्तों क्या होता है, तो हिस्टेसिस समझिए सीधा सा फंडा है कि ये जो इसका जो आकार होता है, ठीक है, यानी कि जो बी जो होता है एच से क्या होता है, है ना, बी जो है यानी कि एच से लैगिंग होता है। लैगिंग का मतलब क्या है, यानी कि पचगामी होता है, ना कि लीडिंग होता है। लीडिंग यहाँ पे नहीं मारिएगा, ठीक है, ओनली फॉर लैगिंग होता है। और ऑप्शन बी में दिया है, कह रहा है कि बी एच से पचगामी रह जाता है, तो करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम के अनुसार अंगूठा डैश दर्शाता है। तो फ्लेमिंग के या तो राइट हैंड रूल हो, ठीक है, फ्लेमिंग राइट, ठीक है ना, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल हो, ठीक है, या फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल हो, दोनों में जो दोस्तों यानी कि अंगूठा जो इंगित करता है दोस्तों वो चालक की दिशा, मोशन ऑफ कंडक्टर, ठीक है, मोशन ऑफ कंडक्टर, ठीक है, यानी कि चालक का जो गति होता है वो बताता है, ठीक है, चालक की दिशा बताता है कि कितना स्पीड में वो मोशन यानी कि घूम रहा है। ऑप्शन ए में कह रहा है चुंबकीय फ्लक्स की दिशा, तो चुंबकीय फ्लक्स की दिशा जो बताएगा दोस्तों वो मध्यमा बताता है, ठीक है। अब रही बात की धारा प्रवाह की दिशा, तो धारा प्रवाह की दिशा नहीं बताएगा ये, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी नहीं बताता है अंगूठा। और ये जो दिया है दोस्तों ऑप्शन डी में चालक की दिशा को इंगित करता है, तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ये तर्जनी का काम है, तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताता है। अगला प्रश्न दिया है, यदि दो चुंबकीय ध्रुव के मध्य दूरी डी है तो उसके मध्य बल क्या होगा, ठीक है, तो उसके बीच जो मध्य बल जो होता है दोस्तों एफ बराबर क्या होता है, M one into M two और बट्टा में यानी कि डी स्क्वायर होता है, ठीक है।
कुछ इस प्रकार से फॉर्मूला होता है। सीधा सीधा समझिए कि एफ का जो समानुपाती होता है वो डी जो होता है दोस्तों, यानी कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। कहने का मतलब यानी कि एफ का जो व्यतिकर्मानुपाती होता है, ठीक है, तो व्यतिकर्मीय समानुपाती जो दिया है डी स्क्वायर की, वो ऑप्शन सी में है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, ठीक है। डी के प्रत्यक्ष समानुपाती नहीं होता है, तो प्रत्यक्ष का मतलब यानी कि समझिए अगर ऐसा रहता तो इसका मतलब प्रत्यक्ष हुआ, यानी कि समानुपाती हुआ, लेकिन ऐसा तो नहीं होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न दिया, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, यानी कि सही वाला हमको पहचानना है, जो सही दिया हुआ है उसके बारे में हमको पहचान करना। इनमें कर एक प्रकार के ध्रुव एक दूसरे को आकर्षण करता है। जैसे ये क्या है भाई, है ना, ये समझिए एक नॉर्थ पोल और इस साइड अगर नॉर्थ पोल है तो दोनों क्या करेगा, दोनों एक दूसरे को आपस में क्या करेगा, तो आकर्षित नहीं करेगा, क्या करेगा तो प्रकृति प्रतिकर्षित करेगा, ठीक है, प्रतिकर्षित करेगा। अगर एक नॉर्थ पोल और एक साउथ पोल रहता तब क्या करता भाई, आकर्षित करता। जैसे अगर पॉजिटिव निगेटिव को करेंगे तो क्या भाई आकर्षित करेगा, अगर पॉजिटिव पॉजिटिव को अगर मिलाते हैं तो क्या करेगा, तो रिप्लेस करेगा, दोनों बाहर भागेगा, ठीक है। ये फंडा है समझाने के लिए। बी में कह रहा है कि ट्रांसफार्मर में गुंजन प्रकार की ध्वनि इसकी वाइंडिंग में विकसित होती है, तो गुंजन प्रकार का जो ध्वनि होता है वाइंडिंग में नहीं होता है दोस्तों, कोर में होता है। ये भी ध्यान में रखिए, यहाँ से भी एक प्रश्न बनता है। अगर प्रश्न पूछ दे कि ट्रांसफार्मर का जो गुंजन होता है वो कहाँ पे होता है, तो वाइंडिंग दे देगा, ठीक है, कोर दे देगा, ठीक है, उसके साथ साथ तेल दे देगा, ठीक है। तो यानी कि ट्रांसफार्मर का जो गुंजन होता है वो कोर में होता है। सी में कह रहा मैग्नेटिक फ्लक्स की इकाई वेबर है, तो सही है भाई, मैग्नेटिक फ्लक्स का इकाई जो होता है वो वेबर होता है। ऑप्शन डी भी पढ़ लेते हैं। डी में कह रहा है सर्किट में वोल्ट मीटर को श्रेणी में, तो वोल्ट मीटर को श्रेणी में नहीं लगाया जाता है, वोल्ट मीटर को ओनली फॉर जो लगाया जाता है दोस्तों वो समानांतर में लगाया जाता है, ठीक है, यानी कि पैरेलल में लगाया जाता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है कि नियम जो प्रेरित ईएमएफ और धारा संदेह उन्हें उत्पन्न करने वाले कारण का विरोध करता है वह निम्न कारण है, ठीक है। कहने का मतलब ये कहावत सुने होंगे, अपने पैर पे खुद का कुल्हाड़ी मारना, अपने पैर पे अपने कुल्हाड़ी मारना, ये जो नियम है भाई, ठीक है, ये जो नियम है वो लेंज का लॉ है, ठीक है। क्या है, तो लेंज लॉ है। और लेंज लॉ जो दिया है ऑप्शन ए में दिया है। राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। कुलम की बात किया जाए तो आवेश का जो मात्रक होता है क्या होता है, तो आवेश का जो मात्रक होता है वो कुलम होता है। बल की अगर बात किया जाए तो बल का जो मात्रक होता है वो न्यूटन होता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सा, कौन फ्लक्स की एक इकाई नहीं है। तो फ्लक्स की अगर बात किया जाए, ठीक है, तो फ्लक्स की इकाई वेबर भी होता है, ठीक है, वेबर भी होता है और मैक्सवेल भी होता है, ठीक है, मैक्सवेल भी होता है। लेकिन अगर टेस्ला की अगर बात किया जाए तो टेस्ला जो यूनिट है दोस्तों वो फ्लक्स घनत्व का है, किसका है? तो फ्लक्स डेंसिटी का है, फ्लक्स घनत्व का है, ठीक है। फ्लक्स घनत्व का जो यूनिट होता है वो टेस्ला होता है। तो यहाँ पे तो सिर्फ फ्लक्स पूछ रहा है, तो फ्लक्स का यूनिट जो हो जाएगा दोस्तों, जो नहीं होगा वो टेस्ला जो दिया है ऑप्शन बी में, ये सही हो जाएगा, क्योंकि इसका टेस्ला जो है फ्लक्स घनत्व का यूनिट है। राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। नेक्स्ट प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चंस में दिया है कि सामग्री का वह गुण जो इसमें पैदा हुए चुंबकीय फ्लक्स का विरोध करता है क्या कहलाता है। ठीक है, तो मैग्नेट में पूछ रहा है, ठीक है, यानी कि मैग्नेट में पूछ रहा है। अगर सिंपल सा सर्किट यानी कि विद्युत परिपथ में पूछता तो वहां पे जो हो जाता दोस्तों यानी कि रेसिस्टेंस हो जाता। क्या हो जाता? रेसिस्टेंस हो जाता। लेकिन यहाँ पे जो होगा दोस्तों क्या होगा, तो यहाँ पे जो होगा रेसिस्टेंस का जो अपोजिट होता है यानी कि जो उल्टा होता है, ठीक है, यानी कि रेसिस्टेंस का जो उल्टा होता है उसके बारे में यहाँ पे पूछ रहा है, ठीक है ना। तो दोस्तों यानी कि रेसिस्टेंस का जो उल्टा होगा वो रिलक्टेंस होता है। क्या होता है? रिलक्टेंस होता है, ठीक है, रिलक्टेंस होता है, ये ध्यान में रखिएगा। यानी कि रेसिप्रोकल का मतलब उल्टा, किसमें, तो यानी कि मैग्नेटिक सर्किट में। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन डी में दिया है प्रतिष्ठम, तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न दिया है कि लेंज नियम निम्नलिखित के संरक्षण के नियम का परिणाम है। यानी कि लेंज का जो लॉ है वो किसके संरक्षण पे यानी कि वर्क करता है, ठीक है। तो लेंज लॉ जो है दोस्तों यानी कि ऊर्जा के संरक्षण पे काम करता है। किसके? तो ऊर्जा के संरक्षण, ठीक है, ऊर्जा के संरक्षण पर कार्य करता है। ऑप्शन जो दिया हुआ है किसमें दिया है, ऊर्जा, तो ये जो दिया है दोस्तों ऑप्शन सी में दिया है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आवेश की अगर बात किया जाए तो विद्युत आवेश जो है किसका मात्रक है, तो दोस्तों विद्युत आवेश का मात्रक क्या होता है, तो कूलम्ब होता है। विद्युत आवेश का मात्रक क्या होता है, तो कूलम्ब होता है, ठीक है। और ईएमएफ का रेसिप्रोकल की बात किया जाए तो एमएमएफ होता है। क्या होता है? एमएमएफ होता है। इससे भी प्रश्न बन सकता है। तो एमएमएफ का जो फुल फॉर्म होता है मैग्नेटोमोटिव फोर्स होता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है कि फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम के अनुसार जब तर्जनी अंगुली फील्ड या फ्लक्स की दिशा की ओर इशारा करती है, ठीक, बीच की उंगली निम्नलिखित की दिशा की ओर इशारा करेगी। तो बीच की उंगली जो इशारा करने वाला है दोस्तों वो धारा की दिशा को इशारा करेगी। क्या है? धारा की दिशा को बताएगा, है ना, क्योंकि इसमें क्या कह रहा है, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम कह रहा है, ठीक है ना। तो वाम हस्त नियम में धारा की दिशा बताता है, जो कि ऑप्शन ए में है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका एक सही हो जाएगा।